दोस्तों ये हैं हमारे पास किलियर किट जो कि महलाओं के लिए इस्तिमाल की जाने वाली एक किट है महलाओं को किन किन कंडिशन में डॉक्टर्स द्वारा एडवाईज की जाती है और कब-कब इसको इस्तिमाल किया जाता है किस तरह से यूज करना है कि इसका रिजल्ट आपको देखने को मिले इसके लावा इसके लिए क्या-क्या साबधानिया रहती है प्रिकॉशन क्या है, साइड एफेक्ट क्या हो सकते है इस किट के वारे में किलियरली बताने वाले है दोस्तो बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल NK Pharmacy Knowledge पर जहां आप पाते हैं Medicine-related complete जनकरी तो दोस्तो आज का जो वीडियो है clear kit के बारे में है जानेंगे इस kit के क्या-क्या uses है महलाओं में कब-कब इसको इसको इस्तिमाल कराया जाता है तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले आपको बता देना चाहेंगे आप वीडियो को बिना skip के लाज तक complete watch करें ताकि kit के बारे में आपको सही और पूरी जनकरी मिल सके साथी दोस्तो चैनल पर फर्स्टाइम विजिट की हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वाल ऐकन प्रेस करके notification all करें ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो मिल सकें दोस्तो आप देख सकते हैं हमारे पास एक किलियर किट जो की इसका ब्राइड नेम है जिसके अंदर मीफ प्रेश्टोन एंड मीसो प्रोश्टल रहता है जी है गाइस तो यह किट है इसके अंदर 5 टेबलेट मिलती है तो दोस्तो फाइब टेबलेट की एक किट होती है जिसके अगर मैं ब्रांड की बात करूं तो मैडले फार्मसीटिकल्स द्वारा इसको मार्केट किया जाता है काफ़ अच्छी medicine company है और market price की अगर बात कर लेते हैं तो 476 रुपए MRP मेंशन है बट लगबग लगबग आपको ये 300 से 300 रुपए में easily आपके रिया में सभी pharmacy stores पर मिल जाता है दोस्तों बच्चों की पहुंच से यहां दूर रखना है आपको क्योंकि यहां आप देख सकते हैं लिखा हुआ है इसको बच्चों की पहुंच से दूर रखना है इसके अलावा schedule edge prescription drug है यानि कि without doctor के consultation के इसका इस्तिमाल नहीं करना है doctor से सला करने के बाद ही use करना है चली अब हम बात कर लेते हैं किन किन condition में मैलाओं को जो गर्ब है वो ठेर जाता है या फिर उनको conceive नहीं करना होता है कई बार मगर उनकी गलती से कहीं न कहीं उनको pregnancy conceive हो जाती है तो उस condition में उस अंचाहे गर्ब को हटाने के लिए unwanted pregnancy को clear करने के लिए दोस्तो इस kit का इस्तिमाल किया जाता है तो महिलाओं को जब भी इस तरह की समस्या होती है तो गाइने डॉक्टर्स द्वारा इन kit का इस्तिमाल कराया जाता है तो दोस्तो अंचाही pregnancy को clear करने के लिए इस kit का इस्तिमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है महिलाओं को गाईने डॉक्टर्स द्वारा ये सजेस्ट की जाती है एडवाईज की जाती है दोस्तों कॉम्बी पैक है इसके अंदर मीफ प्रिश्टोन इसके लावा मीसो प्रोश्टल दो दवाएं रहती है दोनों ही दवाएं काफी एफेक्टिव हैं और कंसीब प्रेगनेंसी को क्लियर करने का काम करती है कई बार महिलाओं को जब अपने बच्चों के बीच में उनकी बर्थ के बीच में अंतर रखना होता है यानि कि बच्चा कोई है उनके पास और कई न कई भूल से उनको कंसीब हुआ है तो दोनों ही बच्चों की एज के बीच में अगर उनको अंतर रखना है तो ऐसे अंचाहे गर्ब को वो नहीं रखना चाहें तब इस कंडिशन में ये किट के लियर किट जो है इस्तिमाल कराई जाती है और इस किट से क्या है जो कंसीब प्रेगनेंसी होती है वो हलका हलका ब्लेडिंग के थोरों किलियर हो जाती है तो दोस्तो ऐसे ही इसका इस्तिमाल होता है और इस तरह से ये कंसीब हुई प्रेगनेंसी को किलियर करने का काम करती है दोस्तो आप यहां देख सकते हैं इस तरह से ही किट देखने को मिलती है जिसके अंदर 5 टैबलेट होती है जो उपर में सबसे उपर ये टैबलेट है बड़ी टैबलेट है इसके अंदर मीफ प्रिस्टोन 200MG होता है इसके अलावा नीचे की जो 4 टैबलेट है इनमें मीसो प्रोश्टल 200MCG की मातरा में पाया जाता है तो दोस्तो ये चार पाफ टैबलेट है मिलकर काम करती है और अंचाह गर्ब को क्लीर करने का काम करती है तो कईना कई महलाओं के लिए काफी अच्छी है क्लिए मेडिसिन है दोस्तो सभी महलाओं को बताना चाहेंगी इस किट के साइड़ एफेक्ट भी होते हैं तो कभी भी खुद से इस्तिमाल ना करें वीडियो सिर्फ education purpose के लिए है वीडियो को देखकर self medication बिल्कुल भी ना करें क्योंकि इससे आपको कही न कहीं side effect हो सकता है नुक्सान body में हो सकता है तो जब भी आप इसका इस्तिमाल करें उससे पहले आप अपने गाएने डॉक्टर से जरूर से कंसल्ट कर लें और आज का ये वीडियो के लियर केट के बारे में ही था मिलते हैं आप से किसी और नए वीडियो के साथ तब तक लिए फ्रेंड्स जैहिं धन्यवाद